नमस्कार आप देख रहे हैं चौपाल समाचार मीडिया के समाजिक सारोकार चौपाल समाचार का है याधा नमस्कार चौपाल समाचार की तादा खर्वे आपका स्वागत है मुजबफर पुर की साहिलीची को बाग से घर तक पहुँचाने की पहल में आज मुरॉल फार्मर्स पर्डियूसर कंपनी एवं उद्यान विभाग के शहयोग से लीची की पर्थम खेप बाग से निकल कर लोगों के घर तक पहुँचने के लिए चल पड़ी इस काज करम के शंबन में मुरॉल फार्मर्स पर्डियूसर कंपनी के सी यो जै प्रकास ने चौपाल समचार से बात कर बताया कि इस उद्यान विभाग बिहार सरकार इंडिया पोस्ट एवं बागरी परियोजना के माध्यम से घर बैठे लोगों को लीची मिलने के साथ साथ किशानों को भी उचित बुले प्राप्त होगा जिस से इनको मदद मिलेगी आप देखें चौपाल समाचार के वर्य शंबादाता अभिशेक आनन्द की ए रिपोर्ट पैकेट करके दो केजी का पैकेट मुझाफर पूर और पतना ये दो डिस्टिक में हम लोग घर घर जा करके ओकोस्ट ओपिस के माध्यम से उनके घर घर पहुंचाएंगे से इस तरह से ये दो किलो का पैकेट है दो सो रुपया इसका प्राइस रखा गया है ये साही लीची है मुझाफर पूर का इसको क्या गुनवध्ता को कैसे आपने ध्यान रखा लैन हम लोग ने बहुत ही वारीकी से पधा को इस समय में सुरक्षित इस्प्रे ए श्रची किया गया था पानी का जो उनका है प्रवान में ही वह जहां पर फल तूटता है वहीं पर इसको तोर करके मास्क लगा करके लोग बैठ करके सब दीदी लोग को रोजिकार भी दिया जा रहा है जो बैठ करके दीदी लोग और वहां बनाती है इनको अफिर हमारे जो स्टाप है मुरल फरनल पोडेशर कमपनी का वो पैकेट करते हैं पैकेट करते हैं सबसेंटाइजेशन लगे यह करके और उस तरह से पैकेट करके फिर हम लग पोस्ट ओफिस की गारी आती है पोस्ट ओफिस की गारी से हम लग जो मुझा पूर है पक्ता है वहां पर और मेरा स्टाप जाएगा पॉस मसीन हो यह कैस वी कर चुके हैं उनके लिए यह पैकेट हम लोग त्यार किया है और इस पैकेट को अपना पर चाहेंगे मेरा नाम जय प्रकास राय हुआ और मुरॉल फर्वर प्रोडियोसर कंपनी के हम सी यो कर दो